हे एवरीबॉडी, मैं हूं प्रांजुल और आप देख रहे हैं Practico Learning. आज के वीडियो में हम Indian Evidence Act के चैप्टर 4 को डिस्कस करेंगे जो कि रिलेट करता है विथ Oral Evidence. इसमें हम डिस्कस करेंगे सेक्शन 59 एंड सेक्शन 60 और साथ ही में कुछ rules of hearsay evidence. Section number 5 से लेके 55 तक में हम ये पढ़ते हैं कि कौन से कौन से फैक्ट रेलेवेंट होते हैं और किन फैक्ट्स के लिए एविडेंस दिया जा सकता है। लेकिन अब चैप्टर 4 और 5 में जाके हम ये देखेंगे कि एविडेंस देने का मैनर क्या होगा और किस तरीके से एविडेंस एडमिट किए जाएंगे। इस सीरीज़ के प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए आप ऊपर आई बटन पर या फिर डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक कर सकते हैं। और इसी सीरीज़ में आगे आने वाले वीडियोस को पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिस ना कर दें। सेक्शन 59 बात करता है कि वो कौन से फैक्ट्स हैं जिन्हें हम Oral Evidence के थ्रू प्रूफ कर सकते हैं। तो सारे facts, all facts may be proved by oral evidence, ये हो गया हमारा जनरल रूल। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं। एक्सेप्शन नंबर 1, अगर कंटेंट ऑफ डॉक्यूमेंट है, और नंबर 2, अगर कंटेंट ऑफ इलेक्ट्रॉनिक रिकॉर्ड है, तो इन दो चीज़ों को हम Oral Evidence से प्रूव नहीं कर सकते। इसके अलावा जितने भी फैक्ट्स हैं उन सबको हम Oral Evidence के थ्रू प्रूव कर सकते हैं। इसका मतलब ये कि अगर किसी पर्टिकुलर फैक्ट के बारे में कुछ राइटिंग में है, किसी डॉक्यूमेंट में कुछ लिखा हुआ है, तो उसके लिए Oral Evidence एडमिसिबल नहीं होगा। सेक्शन 60 बात करता है कि जो Oral Evidence है वो डायरेक्ट होना चाहिए। इस सेक्शन में मस्ट वर्ड का यूज़ हुआ है, यानी कि ये मैंडेटरी है, यानी कि सारे ही केसेस में Oral Evidence डायरेक्ट ही होना चाहिए। इसका मतलब ये हुआ कि अगर Oral Evidence किसी ऐसे फैक्ट के रेफरेंस में है जिसे कि देखा जा सकता है, तो वो एविडेंस किसी ऐसे विटनेस के द्वारा होना चाहिए जो कहता है कि उसने खुद वो पर्टिकुलर चीज़ देखी है। अगर वो ऐसे फैक्ट के रेफरेंस में है जो कि सुना जा सकता है, तो किसी ऐसे विटनेस का होना चाहिए जिसने कि उसे खुद सुना है। अगर वो फैक्ट किसी ऐसी चीज़ के रेफरेंस में है जिसे कि हम हमारे सेंसेस से परसीव कर सकते हैं, तो किसी ऐसे विटनेस का एविडेंस एप्लीकेबल होगा जिसने कि खुद उसे परसीव किया है। अगर वो Oral Evidence किसी ऐसे पर्टिकुलर फैक्ट के रेफरेंस में है जिसके ऊपर कोई ओपिनियन या ग्राउंड ऑफ ओपिनियन है, तो वो ऐसे पर्सन का एविडेंस होना चाहिए जो कि वो पर्टिकुलर ओपिनियन होल्ड करता है उस एग्जैक्ट ग्राउंड पे। यानी ये है ए, इसके पास कोई ओपिनियन है, लेकिन अगर ये ओपिनियन इस पर्टिकुलर ग्राउंड के ऊपर नहीं है और किसी दूसरे रीज़न की वजह से उसने वो ओपिनियन फॉर्म किया है, तो फिर वो यहाँ पे एक्सेप्टेबल नहीं होगा। ग्राउंड्स भी सेम होना चाहिए और ओपिनियन भी वही होना चाहिए।
सेक्शन 60 के कुछ एक्सेप्शंस भी हैं जो कि दिए गए हैं in the form of provisos. इस सेक्शन में दो प्रोवाइजोज हैं। प्रोवाइजो नंबर वन ये बात करता है कि अगर किसी पर्टिकुलर एक्सपर्ट का ओपिनियन और जिन रीज़न की वजह से, जिन ग्राउंड्स पे उन्होंने वो ओपिनियन फॉर्म किया है, अगर वो एक्सप्रेस किया गया है एक ट्रीटाइज के फॉर्म में, यानी कि एक बुक के फॉर्म में, और ये जो बुक है ये कॉमनली सेल के लिए ऑफर की जाती है, तो इस ओपिनियन या ग्राउंड ऑफ ओपिनियन को हम प्रूव कर सकते हैं इस पर्टिकुलर ट्रीटाइज को प्रोड्यूस करके। अगर उसका जो ऑथर है, वो जो एक्सपर्ट पर्सन है, वो मर गया है, उनको ढूंढा नहीं जा सकता, वो एविडेंस देने के लिए इनकेपेबल है, अक्षम है, या फिर उनका एविडेंस लेने के लिए एक बहुत अनरीजनेबल एक्सपेंस या फिर डिले हमें इनकर करना पड़ेगा, तो ऐसी सिचुएशन में उनका ओपिनियन उनकी पर्टिकुलर बुक से प्रूव किया जा सकता है। तो क्योंकि यहाँ पे ये एक इनडायरेक्ट फॉर्म है और हम उस पर्सन से डायरेक्टली नहीं पूछ रहे हैं, इसलिए ये सेक्शन 60 का एक्सेप्शन है। यह है proviso number two, that is exception number two of section 60। जो Oral Evidence है, अगर वो किसी मटेरियल चीज़ जो कि डॉक्यूमेंट नहीं है उसकी कंडीशन या एग्जिस्टेंस के रेफरेंस में है, तो कोर्ट उस पर्टिकुलर चीज़ का प्रोडक्शन डिमांड कर सकती है उसे इंस्पेक्ट करने के लिए। यानी कि यहाँ पे कोर्ट Oral Evidence के अलावा उस पर्टिकुलर चीज़ से भी एविडेंस ले रही है, तो ये भी एक तरह से इनडायरेक्ट हो गया और इसलिए इसे एक्सेप्शन माना गया है ऑफ सेक्शन 60। अब हम बात करते हैं Hearsay Evidence के बारे में। तो सबसे पहले ये देखते हैं कि Hearsay क्या होता है। जब कोई पर्सन कुछ डिक्लेयर करता है किसी ऐसी इंफॉर्मेशन के बेसिस पे जो उसे किसी और से मिली है, तो उसे हम कहते हैं Hearsay। यानी अगर हम नॉर्मल भाषा में बोलें तो सुनी सुनाई बातें जो हमने खुद डायरेक्टली किसी से नहीं सुनी है या फिर नहीं देखी है, लेकिन हमने किसी थर्ड पर्सन से उसे गेन किया है, तो फिर वो होता है Hearsay। फॉर एग्जाम्पल, ये है ए, इसने बी का मर्डर कर दिया और इस मर्डर को होते हुए सी ने डायरेक्टली देख लिया। अब अगर सी कोर्ट में जाके अपना एविडेंस दे तो ये हो जाएगा डायरेक्ट एविडेंस, जो कि सेक्शन 60 में कवर होता है। लेकिन क्या हुआ कि सी ने ये बात जाके बताई डी को कि ए ने बी का मर्डर कर दिया। अब अगर ये पर्सन डी जाके कोर्ट में अपना एविडेंस दे तो ये होगा Hearsay Evidence, क्योंकि डी ने खुद अपनी आँखों से ए को बी का मर्डर करते हुए नहीं देखा, उसने सी के द्वारा दी गई इन्फॉर्मेशन पर रिलायंस प्लेस किया, और अगर वो जाके कोर्ट में अपनी टेस्टिमनी देता है तो वो हम कहेंगे Hearsay Evidence। यानी कि एक तरह से जो एविडेंस डायरेक्टली नहीं मिला है उसे हम कहते हैं Hearsay, सुनी सुनाई बातें। तो क्योंकि Hearsay Evidence एक बहुत वीक नेचर का एविडेंस है और इस पर हम रिलायंस प्लेस नहीं कर सकते, इसलिए Hearsay Evidence टोटली इनएडमिसिबल होता है।
एक केस है Mukhtiar Singh versus state of Punjab of the year 2000 Supreme Court का। इसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा था कि Hearsay Evidence को आप कोरोबोरेटिव एविडेंस मान सकते हो सब्सटैंटिव एविडेंस के लिए। तो बहुत रेयर सर्कमस्टांसेस में इसे हम कोरोबोरेटिव एविडेंस मान सकते हैं, लेकिन generally hearsay evidence totally inadmissible ही होता है। अगर आपको कहीं पे क्वेश्चन आता है कि Hearsay Evidence का एविडेंशियल वैल्यू लिखिए तो आप ये तीनों पॉइंट कोट करेंगे, और अगर जनरली पूछा जाए कि क्या Hearsay Evidence कोर्ट में एडमिसिबल होता है तो आंसर है नो, एडमिसिबल नहीं होता है। लेकिन इसके कुछ एक्सेप्शंस हैं, यानी कि अगर वो Hearsay Evidence है तो भी वो एडमिसिबल होंगे और वो कवर होते हैं under section 17 to 39 of Indian Evidence Act. इन सेक्शंस की वीडियो देखने के लिए आप यहाँ ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं। इन सेक्शंस में जो चीज़ें कवर होती है उसमें इंक्लूडेड है एडमिशन, कन्फेशन, डाइंग डिक्लेरेशन और वो सारे स्टेटमेंट्स जो कि किसी ऐसे पर्सन ने दिए हैं जिन्हें अब ढूंढा नहीं जा सकता या फिर वो मर गए हैं एक्सेट्रा। तो वो सारे पॉइंट्स इसमें कवर होते हैं। तो सेक्शन 17 टू 39 और एक्सेप्शंस ऑफ सेक्शन 60, यानी कि ये सारे Hearsay Evidence हैं और फिर भी ये एडमिसिबल है, जबकि जनरली Hearsay Evidence एडमिसिबल नहीं होते। अब एक होता है सर्कमस्टेंशियल एविडेंस और एक होता है Hearsay Evidence। इसमें जनरली बहुत कंफ्यूजन्स क्रिएट होते हैं, इसलिए इसको एक बार हम समझ लेते हैं। हमारा एग्जाम्पल वही है कि ये है ए, इसने बी का मर्डर कर दिया और इस मर्डर को होते हुए सी ने देख लिया, तो सी का एविडेंस होगा डायरेक्ट एविडेंस। अब सी ने जाके डी को बता दिया कि ए ने बी का मर्डर किया, डी ने डायरेक्टली ऐसा होते हुए नहीं देखा। तो अगर डी कुछ एविडेंस देता है तो वो होगा Hearsay Evidence। यहाँ पे ये पर्सन है जेड, इसने ये मर्डर होते हुए नहीं देखा, लेकिन जहाँ से इस बी पर्सन की बॉडी रिकवर हुई है उस प्लेस के पास में इसने ए को देखा था और इसके कपड़ों पर खून लगा हुआ था। तो जो जेड का एविडेंस है वो होगा सर्कमस्टेंशियल एविडेंस। ये है basic difference between circumstantial evidence and hearsay evidence. और यहाँ जाके हमारा chapter 4 of Indian Evidence Act complete होता है। आई होप आपको ये समझ में आया होगा और अगर आपको कुछ भी डाउट्स है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस सीरीज़ में आगे आने वाले वीडियोस को पाने के लिए प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए मेरे चैनल को और बेल आइकन प्रेस कीजिए ताकि आपको तुरंत ही नोटिफिकेशन मिल जाए। हम जल्द मिलेंगे अगले वीडियो में जो कि रिलेट करेगा with documentary evidence chapter 5 of Indian Evidence Act. तो बने रहिए मेरे चैनल पे। Bye bye.